हेलो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं राजीव और आप देख रहे हैं MY ACE CLASSES। दोस्तों चलिए शुरू करते हैं आज का टॉपिक। आज हम देखते हैं current affairs को। चलिए पहले प्रश्न को लेते हैं। पहला प्रश्न है, रिसेंटली भारत की पहली किसान स्पेशल पार्सल ट्रेन या किसान रेल को किन दो स्टेशनों के बीच चलाया गया? उत्तर है महाराष्ट्र की देवलाली और बिहार के दानापुर रेलवे स्टेशन के बीच। यह पहली किसान ट्रेन महाराष्ट्र के देवलाली और बिहार के दानापुर रेलवे स्टेशनों के बीच चलाया गया। किसान रेल चलाने की घोषणा रेल मंत्रालय ने बजट 2020-21 के दौरान ही की थी। किसान ट्रेन पूरी तरह से पार्सल ट्रेन है और यह ट्रेन किसानों का अनाज, फल, सब्जियां आदि ढोने का कार्य करेगी। दोस्तों ये बता दें कि इसका उद्देश्य बाजारों तक सामान का बेरोक टोक संपर्क मार्ग अर्थात रेल कनेक्टिविटी प्रदान करना है व किसानों की आय को दोगुना करना है। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। यह प्रश्न है, भारत का नया नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक अर्थात controller and auditor general CAG किसे नियुक्त किया गया है? उत्तर है गिरीश चंद्र मुर्मू। दोस्तों एक दिन पहले तक जम्मू कश्मीर के उपराज्यपाल रहे गिरीश चंद्र मुर्मू को राजीव महर्षि के स्थान पर भारत का नया सीएजी नियुक्त किया गया है। गिरीश चंद्र मुर्मू जम्मू कश्मीर के उपराज्यपाल पद से एक दिन पूर्व पहले ही इस्तीफा दे चुके हैं। गिरीश चंद्र मुर्मू पूर्व में आईएएस अधिकारी रहे हैं और यह 1985 बैच के गुजरात कैडर के आईएएस हैं। दोस्तों ये बता दें कि राजीव महर्षि जिनका 3 वर्षीय कार्यकाल 7 अगस्त को पूरा हुआ है, इसके बाद ही गिरीश चंद्र मुर्मू को सीएजी का पद संभालना है। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। यह प्रश्न है, रिसेंटली जम्मू एंड कश्मीर के नए उपराज्यपाल के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? इसका उत्तर है मनोज सिन्हा। आइए इसे भी विस्तार से देखते हैं। दोस्तों अगर आपको यह वीडियो पसंद आ रहा है तो आप इसे लाइक करें, शेयर करें व कमेंट करें और साथ ही सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि मेरे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको जल्दी प्राप्त हो सके। चलिए शुरू करते हैं, देखते हैं इसके उत्तर को। दोस्तों गिरीश चंद्र मुर्मू 5 अगस्त 2020 को जिन्होंने इस्तीफा दिया के स्थान पर मनोज सिन्हा को जम्मू कश्मीर का नया उपराज्यपाल बनाया गया है। नरेंद्र मोदी सरकार के पहले कार्यकाल में मनोज सिन्हा रेल राज्य मंत्री रह चुके हैं। गिरीश चंद्र मुर्मू के उपराज्यपाल बनने से पहले अर्थात 31 अक्टूबर 2019 से पहले जम्मू कश्मीर पूर्ण राज्य था। उस वक्त वहां के राज्यपाल थे सत्यपाल मलिक। दोस्तों यह बता दें कि 5 अगस्त 2019 को जम्मू कश्मीर को विशेष दर्जा प्रदान करने वाले अनुच्छेद 370 के अधिकतर प्रावधान समाप्त किए गए थे और उसके बाद ही दो केंद्र शासित प्रदेशों जम्मू कश्मीर और लद्दाख में इस राज्य को विभाजित कर दिया गया था। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। यह प्रश्न है, लेबनान सरकार ने राजधानी बेरूत में हुए बम विस्फोट के हमले के बाद कितने दिनों के लिए वहां इमरजेंसी लगाने की घोषणा की है? इसका उत्तर है 2 सप्ताह।
दोस्तों, लेबनान की राजधानी बेरूत में हाल ही में हुए बम विस्फोट के बाद लेबनान की सरकार ने वहां दो सप्ताह के लिए आपात स्थिति की घोषणा कर दी है। इस विस्फोट के कारण वहां सौ से अधिक लोग मारे गए हैं और तकरीबन चार हजार लोग घायल हो गए। यह धमाका ऐसे समय में हुआ है जब लेबनान पूरी तरह से आर्थिक संकट और कोविड 19 संक्रमण से घिरा हुआ है। दोस्तों, ये भी बता दें कि लेबनान पश्चिम एशिया में स्थित एक देश है जिसकी सीमा सीरिया और इसराइल से मिलती है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। 5 अगस्त 2020 को किस देश ने अपने राजनीतिक नक्शे में जम्मू कश्मीर, लद्दाख व जूनागढ़ को अपने मैप में शामिल दिखाया है? उत्तर है पाकिस्तान। पाकिस्तान ने 5 अगस्त 2020 को एक नया नक्शा जारी किया है जिसमें भारतीय इलाकों जम्मू कश्मीर, लद्दाख और गुजरात के जूनागढ़ को अपने राजनीतिक नक्शे में शामिल किया है। यह पहली बार है जब पाकिस्तान ने इन इलाकों को अपने राजनीतिक नक्शे में दिखाने दिखाया है। दोस्तों, ये भी बता दें कि कुछ दिनों पूर्व ही नेपाल ने भी अपना नया मानचित्र जारी किया था जिसमें भारत के लिपुलेख, कालापानी व लिम्पियाधुरा को अपने हिस्से में दिखाया था और इसे अपने संसद से भी पास करा लिया था। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। यह प्रश्न है, हाल ही में किस राज्य ने महिला सुरक्षा हेतु ई रक्षाबंधन कार्यक्रम की शुरुआत की? इसका उत्तर है आंध्र प्रदेश। दोस्तों, आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री वाई एस जगनमोहन रेड्डी ने राज्य में बच्चों और महिलाओं की सुरक्षा के लिए पुलिस विभाग और सीआईडी द्वारा संयुक्त रूप से ई रक्षाबंधन कार्यक्रम की शुरुआत की। ई रक्षाबंधन के अंतर्गत शिक्षण संस्थाओं व कामकाजी महिलाओं को यूट्यूब चैनल के माध्यम से साइबर सुरक्षा विशेषज्ञों के सहयोग से ऑनलाइन प्रशिक्षित किया जाएगा। धन्यवाद दोस्तों, आशा करता हूं आपको पसंद आया होगा। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो आप इसे सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबा लें ताकि मेरे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। धन्यवाद दोस्तों।